हेलो हेलो आवाज़ ठीक आ रही है?
हम्म।
तो बीवी का डेकोर ख़राब करते हुए हमारी कोल्ड वॉर चल रही है बेसिकली.
चलो खैर बाद में बात करेंगे।
Hello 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 so hello and welcome to the Indian couple podcast. बहुत टाइम बाद फिर से इसने आ, कोशिश करी है पॉडकास्ट करने की।
ऐलान। नहीं अब हम ना एक्चुअली पूरा पॉडकास्ट का सेटअप नीचे ले आए हैं। तो पहले क्या होता था कि हमें सब कुछ एक माइंड मेकअप होता है, फिर एक फिजिकल एफर्ट होता है, वो सब करने के बाद हमें सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती थी बारह तेरह और अपने स्टूडियो में जाके वहाँ ठंडा करके सब सेटअप करना पड़ता है।
और हमारे स्टूडियो में हमारा स्टूडियो तंदूरी चिकन की तरह तंदूर हो चुका है उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी है।
तो इसलिए
Thanks to Delhi गर्मी आपको पॉडकास्ट नहीं आ रहे थे हम आलसी लोग भी हो चुके हैं।
तो इसलिए छब्बीस किलो का सोफ़ा हम दोनों ने कल ऊपर से नीचे लाया है।
ओए भाई ये, ये बात वैसे हमारी लड़ाई चल रही है बट हम एक क्लैप कर लेते हैं हाँ।
अच्छा किया है। हाँ।
हम जब जब कुछ करते हैं ना अच्छा तो हम क्लैप करते हैं।
हम दोनों ने तो मैंने ये मैंने इसमें दो चीज़ें हैं, दो मेन चीज़ें हैं जो ये सोफ़ा नीचे लाने में।
हम्म। हम्म।
एक तो इसके पाए खोलने पड़ेंगे ऐसा हमें लगा था, तो मैंने हाँ मैंने पूरी अपनी बॉडी से कैलकुलेशन किया तो मुझे लगा कि शायद ना खोलने पड़े, तो मैंने इसको बताया तो इसने बोला नहीं खोलने पड़ेंगे।
हाँ जब ये आया था तो उसके पाए खोल के लाया था वो।
फिर दूसरी चीज़ ये हुई कि जब हम निकाल के रूम से बाहर लाए ना और सीढ़ी के सामने रखा तो मैंने तो गिव अप कर दिया, मैंने कहा मैं नहीं कर सकती। बट फिर इसने इतनी अच्छी टेक्निक बताई ना कि हमें उठाना ही नहीं पड़ा, हम बस रोल ही करते रहे सोफे को, ऐसा लग रहा था डम डम करके, और हम ले आए। तो फाइनली अब लुक चेंज हो चुकी है।
तो बेसिकली आलस के अलावा हमारी एक और प्रॉब्लम है कि हमें जब वो लेबर ढूंढनी पड़ती है ऐसे कामों के लिए और फिर उनके उनके हाँ उनको ढूंढना पड़ता है एक तो सोफ़ा लाने का मेरे को तेरी बात से याद आया कि दो चीज़ें काम आती हैं।
वो भी तो काम है ना, बाहर जाके मेहनत करनी पड़ेगी।
एक जो बंदा अपनी बॉडी से ही कैलकुलेट कर लेता है कि मिलीमीटर टू सेंटीमीटर ठीक है कितना है जो मुझे समझ नहीं आती कभी भी ठीक है। और एक बंदा वो जो अपने वो फुल ओवर कॉन्फिडेंस लेके चलता है। तो हम दोनों ठीक है कांगड़ी पहलवान जिम जा रहे हैं आजकल हम मगर जिम की बात नहीं ये एफर्ट है मिल के एफर्ट जो है ना तो हम लोग ये रोल रोल करके सोफ़ा नीचे ले आए। अगर हमारे घर के बड़े मेरी मम्मी अगर देख लेती तो बिल्कुल वो जानती हैं कि हम पागल हैं तो वो कह भी देती कि हम पागल हैं। तो मगर पहुंच गया तो हम खुश हुए।
तो बेसिकली हम्म
हाँ तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का पॉडकास्ट। आज का पॉडकास्ट का टॉपिक है बच्चे। बड़ा आपका फेवरेट टॉपिक हो रखा है हमारे इंस्टाग्राम के ऊपर।
ओ my God, वो ऐसी चीज़ है जो हमारे घर में मिसिंग है, बट आप लोगों को कतई पसंद है।
डीएम ही डीएम आते हैं। मिसिंग
इमेजिनरी, मतलब उनका सवाल यहाँ से होता होगा ना कि यार तुम Raman को देख लिया, Neeti को देख लिया, लैला को देख लिया, तो वो इमेजिन करते होंगे जैसे हमारे माँ बाप इमेजिन करते थे। My mother keeps on saying कि यार बस ना मुझे तुम दोनों का बेबी देखना है कि वो कैसा होगा। ऐसा मैंने भी तुझे कई बार बोला है, बट वही है।
यार एआई का आजकल मुझे लगता है काफ़ी वो आ चुके हैं फिल्टर फिल्टर जैसी चीज़ें एआई जैसी चीज़ें आ रही हैं।
हाँ।
ये आपको ज़रूर हम जल्दी दिखा देंगे एआई की मदद से कि हमारा बच्चा कैसा होता।
हम्म। तो वैसे ही जो लोग हमें देखते हैं ना उनको एक्साइटमेंट होती होगी कि और एक बेबी भी होता है इनका तो कैसा होता, मतलब समझ रहा है इन्वॉल्वमेंट।
हाँ और और ज़्यादातर ना इंस्टाग्राम पे डीएम्स का रिप्लाई मैं करता हूँ जहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ती है इसको बता देता हूँ।
She is not a very phone person इसलिए तो uh, कई बार बहुत नए लोग भी आ रहे हैं, ठीक है ना, नई रील्स जो चल जाती हैं तो people come on the stories और फिर वो बोलते हैं आपका बेबी कहाँ है?
हम्म हम्म।
और फिर अभी हम uh, मेरी सिस्टर की बेटी के बर्थडे पे गए तो नए लोग आए, ठीक है, उन्होंने देखा अच्छा ये है इनका बेबी, ये छुपा रहे थे।
कहाँ है? हाँ। कितनी क्यूट है।
फिर फिर वो देख रहे हैं, फिर वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि लग तो रहा है कि बच्चा उनकी तरफ ज़्यादा जा रहा है जो इसके असली माँ बाप हैं। फिर वो पूछ रहे हैं कि यार आपके आपका बेबी है या उनका बेबी है, हम कर तो दैट बार बार लोगों को ना बताना पड़ता है, मुझे याद दिलाना पड़ता है because this is so new for a lot of people.
हम्म।
तो मुझे वो याद दिलाना पड़ता है कि नहीं हमारा बेबी, या बताना पड़ता है फॉर द फर्स्ट टाइम कि हमारा बेबी नहीं है।
ऑफ कोर्स।
फिर वो पूछते हैं क्यों, क्या बात कर रहे हो, फिर वो कोई बोलता है कोई प्रॉब्लम है, जो भी जो भी बोलते हैं। फिर नाउ अब मैंने क्या करना शुरू कर दिया, जो हमने पहला पॉडकास्ट किया था आ, वो मैं वो मैं उठा के उनको लिंक भेज देता हूँ, ठीक है।
हम्म। हम्म। तो वो शेयर करता रहता है। <laughs> इसने एक पैम्फलेट छपवा रखा है।
तो तो स्टोरी ये है,
कोई फालतू सवाल, मतलब फालतू तो क्या, <laughs> फालतू तो क्या, बट जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि कोई आपसे ज़्यादा सवाल करे और आप जवाब देने के उसमें नहीं हो कि अब मैं कहाँ से शुरू करूँ, मतलब इट्स लाइक अब मतलब
फालतू क्या गाइस, ये इसकी लैंग्वेज है असली में नहीं, उसमें नहीं नहीं कितने जवाब, बर्थडे वाले दिन 400 डीएम आए होंगे कम से कम नए लोगों के।
अरे मतलब क्या आप उस बात का क्या जवाब दे सकते हो ना किसी को, मतलब उस टाइम आप क्या ही बोल सकते हो किसी को, समझ रहे हैं?
हम्म, तो मैंने कम से कम
क्यों नहीं किया? अब आप आराम से बैठे हो, एक डीएम आया, hi how are you, it's your baby, no, okay why you don't have kids,
नहीं नहीं वाई तो है ही नहीं, वो बोलते हैं कि वेयर इज योर बेबी, ठीक है, if she is not your baby, मैंने बोला मेरी बहन की बेटी, तो वेयर इज योर बेबी, तो मैं we are child free by choice, ये मैंने एक और छापा हुआ है, ठीक है, बता दिया यार कुछ कुछ, अरे कुछ नया हो तो मैं वो डाल दूंगा, तो मुझे बता दियो, ठीक है ना ये लिखना, बट फिर कुछ लोग अफेंड हो जाते हैं, ठीक है, वो
अच्छा वे <laughs> this is funny. हम्म। कहीं कहीं से निकालता है यार ये अच्छी अच्छी चीजें। अरे मेरे को ज़्यादा टेंशन नहीं है, बहुत अच्छा है। वो तेरी चॉइस है ना, तूने अपनी चॉइस के बारे में बोला है।
तो मैं जब ये लिखता हूँ तो फिर आ,
आप किसी और की हरकतों से ऑफेंड नहीं हो सकते क्योंकि you can't control it, right?
नहीं नहीं मैं
So if I want a baby I have a baby, if I want ten I can have ten, if you don't want it's your choice.
but मैं ये भी जानता हूँ कि उनकी, अरे एक बार कुछ ऐसे लोग होते हैं जो they are very very naive and new to this concept of not having, उनके अराउंड है ही नहीं ना ऐसा, उन्होंने सुना नहीं, तो उनके अराउंड यही है कि uh, बच्चा नहीं हो रहा है, हमारा बेबी नहीं हो रहा है, तो फिर वो आपके लिए कंसर्न्ड होते हैं, वो आपके लिए आपको क्वेश्चन नहीं कर रहे।
हाँ। हाँ। मुझे इससे एक बात याद आई, मेरा एक स्कूल फ्रेंड था, ठीक है, और नाम नहीं लूँगी, तो very good friend of mine, मतलब बचपन, मतलब नर्सरी से ही we were together and then he went to another school, came back, then we also, मतलब लंबी लंबी छोटी छोटी बात ये कि बचपन से ही हमारे साथ था।
हम्म। हम्म।
तो उसके और उसकी वाइफ ने भी ये डिसाइड किया that by choice that we'll not have kids, ठीक है।
अच्छा। हम्म।
So when we started the Instagram, so when we started this Instagram and everything, तो he got to know that we have also done this, क्योंकि हम बीच बीच में बोल देते थे, है ना। तो उसने मुझे डीएम कर करके फिर मुझसे लंबी, मतलब ही we connected on that level That you know he was not finding anyone to share.
This feeling और दिस दिस हाँ।
हाँ कि यार I am child free by choice and I am okay with it and I want people to let me breathe.
First of all you have to tell people that I am okay with it.
तो
First thing when you tell people that I am child free और आप पर्सनली किसी से मिलते हो तो ना बंदा ऐसे ऐसे कड़क आँखों कैसे बोलते हैं, किन आँखों से बोलते हैं,
hmm हम्म द bombastic side eye.
ठीक है, वो वाली आईज से कि रियली और there is something wrong with her और रॉन्ग विद यू और एक्स वाई जी।
<laughs> या
तो वही बोल रहा हूँ। तो अब डीएम में जब कोई मैसेज करता है तो कई बार कोई बहुत ही नाइव तरीके से पूछता है कि वाई व्हाट हैपेंड ये वो, because they like you, they have just started seeing you, तो वो कंसर्न हो जाते हैं और या वो सोचते हैं कि हमें कुछ पता नहीं है तो वो बताओ, ठीक है, they are looking for a story, जो कोई स्टोरी है नहीं।
हम्म हम्म hmm hmm या right they concerned. हम्म
तो फिर मैं आगे से रिप्लाई कर देता हूँ कि लिंक भेज देता हूँ। तो एक लड़की मुझसे गुस्से हो गई, तो उसने ऐसा कुछ तो ऐसा लिखा उसने कि you are so rude, I asked you a simple question, you are sending me a YouTube link.
क्यों? <laughs>
मैंने बोला दिस इज अ प्रमोशन, वैसे बोला नहीं, मैंने मन में सोचा हाँ बहन मैं प्रमोट कर रहा हूँ अपना यूट्यूब चैनल, बट उस बात का आंसर है इस पॉडकास्ट में, बट ठीक है कोई बात नहीं। तो उसके ऊपर हुआ ये कि उसके ऊपर हमने, हमने, हमने वो पॉडकास्ट काफ़ी कैजुअल तरीके से किया था।
आई लव यू गर्ल.
हम वैसे भी कोई प्लानिंग नहीं करते हैं, मगर कई बार हम कोशिश करते हैं कि हम थोड़ा स्ट्रक्चर्ड वे में किसी चीज़ को बताएं आपको, या हमारे पास एक दिमाग में हो कि आज हमने क्या बताना है, क्योंकि लोग अब उस पर एक्सटेंडेड क्वेश्चंस पूछने लगे हैं। And the, the good part is that people who have taken that decision, उठा ले उठाना तो फ़ोन बज रहा है इसका, people who have taken that decision और there are people who are new in their relationships और they are getting married और they already married but they are really confused, वो लोग हमसे कनेक्ट होने शुरू हो गए हैं ऑन दिस नोट कि uh, आप, uh, आप अपने बारे में बताओ, we want to know how is it, they have so so many question.
नहीं नहीं। हम्म हम्म हम्म
मतलब मैं नहीं सोच सकता था, मैं, मैंने उस तरह के लोग ज़रूर देखे हैं जो आपको क्वेश्चन करते हैं कि यार you guys are so nice, you should have a baby, आपको फीलिंग नहीं पता है, बट जो जिस तरह से लोग सवाल पूछ रहे हैं तो there are lot of people who belong to this this thought process and they are really confuse, ठीक है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तो उस तरह के मैंने अभी पॉडकास्ट में स्टोरी में अपने क्वेश्चंस डाले थे और बोला था कि भाई बताओ पॉडकास्ट के लिए क्या क्वेश्चन है, ठीक है, उस तरह के सवाल आए हैं।
तो उस तरह के उस तरह के सवाल आए हैं। ओ मुश्किल सवाल।
ओके, तो हाँ, अगर आप नए हो इस चैनल पे तो आपको बता दूं कि हमें पहले बोलना चाहिए था, ठीक है। अगर आप नए हो इस चैनल पे बता दूं कि मेरा नाम Raman है, ये Neeti है, and we are in our forties. I am very not very happy to say this, but ठीक है, अब मैं बोलता हूँ age is just a number.
<laughs> Age is just a number.
अभी तक मैं नहीं बोलता था ये सब, मैं इसका मजाक उड़ाता था, ठीक है।
मैं तो हमेशा ही कहती हूँ कि age is just a number. अंदर से in my heart I am still twelve years old.
हाँ, तो जो भी है, आई एम फोर्टी नाउ, इसी महीने में चालीस को आऊँ तो हाँ, तो बूढ़ा इज़ अ डेरोगेटरी वर्ड तेरे पापा कहते थे।
या काफ़ी बूढ़ा बूढ़ा फील कर रहा है। Right.
तो ठीक है तो चालीस का हो रहा हूँ और मैं फिटनेस की तरफ ध्यान दे रहा हूँ तो आपको लगूंगा नहीं कुछ दिनों में। हाँ तो पॉइंट ये है कि हम लोग इन आर फोर्टीज़ हैं। शी इज़ फोर्टी फाइव होने वाली हो तुम? She is she will be forty five this November.
I will be 45 this year.
तो ये मैं बताने का कॉन्टेक्स्ट ये है कि हम इतनी लाइफ जी चुके हैं and child free child free life ठीक है।
और उसके बाद भी हम ऐसे हॉट लगते हैं। <laughs> हाँ।
तो अगर आप सोच रहे हैं कि are they the right people to answer these questions, somehow we will say yes, ठीक है।
Yeah.
So and and all of this what we are saying is personal choice and decisions, हम लोग किसी को इन्फ्लुएंस नहीं कर रहे हैं।
And uh, we can only talk about our own experiences, how we have felt during all these years.
Correct, right.
कि जैसे अगर 10 साल पहले वो ऑप्शन थी to have a baby और you know to make that choice.
हम्म। और on and off हम लोग हम लोग इसके बारे में क्वेश्चन भी कर चुके हैं कर चुके हैं दूसरे को।
हमने काफ़ी मतलब काफ़ी देर तक, हाँ मतलब we have talked about it through a lot of years and then somehow मतलब वो होता है ना कि मतलब because you you kind of develop certain feelings, sometimes you want it and sometimes you don't want it, sometimes you're okay with it, sometimes you're not, so then you talk about it. तो वो हम दस सालों में बहुत कुछ देख चुके हैं, ठीक है, एंड दस पंद्रह सालों में, and now we have reached a point where we very happy with our own selves the way we are.
You have decided that we are
तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि हमारे जो आंसर्स होंगे they are totally completely based on our personal experience.
our personal experiences.
It has nothing to do with because हाँ हाँ, अब तो नहीं है।
और हम भी आपकी तरह कंफ्यूज रहते थे, हैं भी नहीं, अब तो नहीं है, है ना, अब नहीं। चलो अच्छा स्टार्ट करते हैं। Okay, how to actually ओ ये तो सबसे ये तो बड़ा लंबा टॉपिक हो गया है, तो ये तो खत्म हो जाएगा ऐसे podcast.
हाँ चलो पहला सवाल। <laughs>
How to actually decide whether I want kids or not, I am in two minds. ये लड़की ने लिखा है। एक एक आध और और क्वेश्चन भी पढ़ लेते हैं, क्या पता वो मैच करता हो, ठीक है।
हम्म
How and when did you decide you want to be child free? Also please skip any questions you aren't comfortable to answer. Thank you, so sweet. Same बंदी ने लिखा है, ठीक है। तो नहीं यार हम बता देते हैं, ऐसा कुछ नहीं। सेम सेम इंसान ने सवाल पूछा, do you ever think how life would be different, good or bad, if you decide to give birth or adopt? ठीक है, okay, that's a separate podcast. Do you think you might regret this decision later in life? Same बंदी का क्वेश्चन है। एक और question, how to how do you deal or respond to questions or judgments, reactions from relatives and others? So पांच क्वेश्चन, चार से पांच क्वेश्चन एक ही बंदी के हैं, पांच हैं,
तो इन्होंने इतने एफर्ट किए हैं अलग अलग सवाल पूछने के। Let's let's go with one question and try and answer that, ना ऐसे फिर हम भी कंफ्यूज हो जाएंगे
तो इसी पे स्टिक करते हैं आज, ठीक है। चलो cool. And and before you answer that question, मैं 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 लोगों को ये बता दूं कि आई वॉज द वन, एक रिलेशनशिप में मुझे लगता है जो मैं लोगों के क्वेश्चन सुनता हूँ ना, उसमें भी यही हो रहा है जब दो लोग इन्वॉल्व हैं और एक बंदा पूरा श्योर है। स्टार्ट तो कॉन्वर्सेशन तो वहीं से स्टार्ट होता है ज़्यादातर कि जब कोई बंदा श्योर हो जाता है।
कि चाहिए या नहीं चाहिए।
एक उस तरह का couple है जैसे तू और मैं, तो I was pretty sure from पहले से ही, जब मैं हम डेट करते थे, हम अभी कमिटेड भी नहीं थे, तब भी मैं इसको यही बोलता था कि मैं शादी अगर करूँगा भी, जो भी करूँगा करूँगा या नहीं पता नहीं, बट बच्चे नहीं करूँगा, यही बोलता था मैं। इसको ऐसा मुझे लगता था, you can say about yourself, कि इसको चाहिए थे बच्चे, है ना,
मेरे को चाहिए थे और मुझे ऐसा लगता था कि ये मतलब कई बातें होती हैं जैसे हम बोल देते हैं maybe with time with age वो चीज़ थोड़ी नॉर्मलाइज हो जाएगी। मुझे ऐसा लगता था कि he is not very serious about it because he never really opened up about why I don't want, मतलब it was like a statement and I used to listen, I used to like okay fine whatever, कर लेंगे कर लेंगे टाइप्स।
कर लेंगे कर लेंगे।
मैं ऐसा ही मैंने मैंने एक्चुअली ऐसा ही सोचा था।
हम्म
और उसके बाद आस्ता आस्ता जो भी हुआ वो प्रोसेस you know
हम्म तो तो पॉइंट ये है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, हम वो वाले couple हैं जिसमें मैं बिल्कुल श्योर था, she was unsure.
I think
पहले तो पहले तो जब मैंने तुम्हें ये बोला था कि नहीं, तो फिर शादी हो गई।
हम्म हाँ, मतलब हम ना बड़े, मुझे ऐसा लगता था कि मतलब I am that kind of person, so maybe that's the reason if I go back and look, मतलब if I go back and try and figure out कि मतलब if somebody is giving me in, मतलब आज नहीं मैं वो करूँगी, बट मुझे ऐसा लगता है कि जब तूने मुझे तब बोला होगा when we were just going around कि I don't want to have kids and all that, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने तब तुझसे ये सीरियसली क्यों नहीं पूछा, मतलब समझ रहा है, शायद मैं आज उतनी मैच्योर हूँ कि मैं तुझसे पूछूँ, बट उस टाइम मुझे लगा कि I wanted तो हो जाएगा, कर लेंगे।
शादी के बाद एक साल दो डेढ़ साल तो हम चिल मारा। हम्म
मतलब मैंने मुझे मुझे ये भी नहीं याद है कि मैंने ये भी अपने आप में सोचा हो, अपने माइंड में आई वाज सो लॉस्ट अपने में ही, समझ रहा है, तो हाँ मतलब अपने में ही थी, तो मुझे नहीं लगता कि मैंने ये भी सोचा होगा जो मैं आज बोल रही हूँ कि शायद मैंने ऐसा सोचा होगा, मुझे नहीं लगता।
हम्म मस्त मस्त तो रहती हो तुम, हाँ। इस चक्कर में हमने अपना
और कभी हमारा डिस्कशन भी नहीं हुआ going deep dive down as to why reasons.
तो say maybe around after two years of marriage maybe you would have asked a very serious question.
I think two, two, two and a half, three years, I started asking him as to why, because I wanted to understand from where he's coming. So then he gave me all the examples and मतलब जो भी था इसके मन में कि ultimately boils down to one thing that uh, मतलब from what I understood that you are when it comes to a kid or a मतलब baby, तो मुझे ऐसा लगता है कि you are that person कि यार यहाँ पे तो लैला का बाल है, यहाँ तुमने कैसे रख दिया, you are that kind of person. I am a carefree, मैं तो डाल दूंगी बच्चा कहीं भी, मतलब मैं तो मस्त हूँ, मैं वैसी ही हूँ, ठीक है, और मैं चाहती भी वैसे ही हूँ to raise my kid if there was any. But तू, तेरी बात सुन के मुझे लगा कि यू आर टू कॉन्शियस, तू लैला को लेके इतना कॉन्शियस है ना जैसे ड्यूरिंग अब इतने सालों, तो मुझे ऐसा लगा कि तुझे in your own mind you think that it is so big a responsibility that you will fail at it.
Hmm hmm hmm
मुझे मतलब
More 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 than failing I don't I don't mind failing मैं काफ़ी चीज़ों में फेल हुआ हूँ। More than failing I would like to say कि
and because of that fear you are not ready to take that responsibility.
care I am I am too caring and I am too worried और और uh, ये बात सच है कि uh, बच्चा आप जब करते हो तो एक लोग कहते हैं ना कि वो वाली फीलिंग होती है the having kid is the most beautiful feeling ठीक है?
हाँ।
वो वाली वो मुझे लैला के साथ आई है ठीक है? वो मेरा बच्चा ही है लैला। मगर हाँ एक इंसान का बच्चा और एक डॉग में फ़र्क होता है।
मैं ही रह गई हूँ बस।
I I I know that fact ठीक है? लोग जब हम ऐसा बोलते हैं तो जो जो लोग बच्चे जिनके हैं they don't they get offended ठीक है? कहीं ना कहीं कि यार आप बच्चे को डॉग से कंपेयर नहीं कर सकते आपको फीलिंग पता ही नहीं है ठीक है? तो ओके let's
यार एक छोटा बच्चा जब डॉल से खेलता है तो उसको वहां से ही वो फीलिंग मिल रही होती है।
हाँ तो let's say कि हमें नहीं पता है ठीक है? बट जितना भी मुझे पता है मुझे ये पता चला कि मैं ज़्यादा केयरिंग हूँ और मैं जब मैं लोगों को बच्चे संभालते हुए देखता हूँ और जब मैं वो एग्जाम्पल सोचता हूँ कि अच्छा सब किसी के पास बच्चा किसी के बच्चे हैं how are they managing their life how are they talking about their kids what are they talking about generally पहले भी मैं देखता था और मैं और हम बचपन से भी देखते हैं ना कि हमारे पेरेंट्स ने हमें कितनी मुश्किल से पाला है और उन्होंने वो वो हैट्स ऑफ टू देम मैं वो नहीं कर सकता मैं वो नहीं लेना चाहता अगर मैं वो लूँगा तो मैं अब देखो कहीं ना कहीं हर इंसान सेल्फिश होता है and I would say that I this is a selfish decision in a way क्योंकि मैं अपना जो मैं करना चाहता हूँ या जैसा मैं हूँ मैं उसको छोड़ दूंगा फिर फिर मैं सारा ध्यान मेरा उस पर चला जाएगा ठीक है?
हम्म। but that is तो now ना when your friends and everybody अच्छा बचपन। हम्म हम्म हम्म। हाँ वो तो है once you are a once you are a parent then you are a parent first so you are a mother first and then whosoever you are that comes later.
hmm. तो एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर let's let's talk about profession ठीक है? तो हम दोनों ने शादी करी हम दोनों हैदराबाद में अच्छी जॉब्स कर रहे थे और uh, दो दो तीन तीन चार साल हमने साथ में जॉब करी पहले भी हम सेम कंपनी में थे बट शादी के बाद तीन चार साल हमने जॉब करी and then one one fine night sitting at Pangong Lake Ladakh we decided कि हम लोग जॉब छोड़ के ये सब करेंगे ठीक है?
हम्म
और हमें पता भी नहीं था हम क्या करने वाले हैं और उसको भी करते करते हमें आज पाँच साल हो रहे हैं लगभग ठीक है? हमने अपनी पूरी फाइनेंशियल सिक्योरिटी ख़त्म कर दी and we took a big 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 risk जो कि और एडवाइजेबल नहीं है ठीक है? अगर हमारा एक बच्चा हो जाता हम कर लेते because you said she said whosoever said और मैं कहता चल यार कर लेंगे तो ये सब मैं नहीं कर पाता और इसको मैं लूज़ नहीं करना चाहता तो मैं अपने बच्चे को लेके रिग्रेट ज़रूर करता दैट इज़ मी कि यार अगर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे सिर पे नहीं होती ना तो मैं ये कर सकता था या मैं ये करना चाहता था।
हम्म हम्म
That's who I am personally ठीक है? हाँ जब मुझे बचपन से नहीं पता था कि मुझे बच्चा नहीं क्यों नहीं करना है वो एक अलग रीज़न में चला जाता है क्योंकि मैंने अपनी मदर को अपने पेरेंट्स को बहुत स्ट्रगल करते देखा है मैंने और भी आसपास लोगों को देखा है वेर इन ठीक है मतलब मुझे लगता है कि ज़रूरी नहीं है ठीक है? जब मैं लोगों से पूछता हूँ कि ज़रूरी बच्चा क्यों करना है तो उसके ऊपर लोगों के पास आंसर्स नहीं होते हैं क्योंकि सब करते हैं इज़ द आंसर सो वो मैं नहीं हूँ।
हम्म हम्म
अब वो किसी और को स्टूपिड रीज़न लगेगा क्योंकि वो इस चीज़ को उतना ज़्यादा वैल्यू नहीं करते।
हाँ ठीक है। हम्म
स्पेशली ऑल्सो जैसे हम जब बाहर जाते हैं, ये मेरे फ्रेंड्स को लेकर एग्जांपल दे रहा हूँ, maybe someone would not like it, the emotion is important. मतलब जब मैं अपने आप को रीअश्योर करता हूँ ना कि मैंने नहीं किया, अच्छा ही किया यार, मैं उसकी बात बता रहा हूँ, ठीक है। <laughs> तो, तो अभी भी गो टू अ पार्टी और, और सम, समवेयर जहाँ पे सब चिल मार रहे हैं, उनके बच्चे भी साथ आए हुए हैं, someone is having a hookah, someone is having a drink, और वो बच्चे साइड वाले टेबल पे बैठ के वही चीज़ देख रहे हैं। I also saw which was, which was new to me. मैं, मैं हालांकि काफ़ी कूल, और हम लोग कहाँ दुनिया घूमे हैं, पूरा दो महीने गोवा रहे हैं, सब कुछ करा है, और अगर मेरा बच्चा होता तो मैं भी उसको यही चाहता कि वो अपनी लाइफ आराम से जिए, अपना एंजॉय करे। बट पता नहीं क्यों I saw a girl sitting with her parents, she is in her twenties और समथिंग, अभी अभी कॉलेज ज्वाइन किया, and she was having vape and hookah लगातार माँ बाप के साथ बैठ के। और मैं अपने आप को पहले क्वेश्चन कर रहा था कि क्या मैं ऐसा हूँ जो मैं उसको जज कर रहा हूँ, मैं जज नहीं करना चाहता। तो मैंने I stopped my self, ठीक है, why should I जज अ किड और, और their parents, it's their own life, but if I was there I would not do that.
मैं वही तो बोल रही हूँ ना, you in your own mind looking at people, बचपन में तूने जिनको भी देखा अपने आस पड़ोस वालों को, maybe your parents, their struggles, your struggles, ठीक है ना, मे जो भी होता है, so you seen everyone and you set set a standard so high that in your mind you think it is impossible to raise a baby
हाँ, maybe I am a perfectionist at certain way, और मैं वो कर नहीं पाऊंगा, बच्चे को वो दे नहीं पाऊंगा मैं, ठीक है।
उस स्टैंडर्ड नहीं, उस स्टैंडर्ड में, हाँ वो है तू, हाँ तो तूने वो रेज इतना बार कर दिया कि तू खुद ही डर गया है। So it all comes from that fear.
हाँ, जो एक लाइन होती है ना, लोग बोलते हैं
और वो लगता है कि इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं कैसे ले लूँ।
हमारे पर पेरेंट्स और तेरी मम्मी नहीं बोलती, जैसे हम मजाक में, मजाक में बोलते हैं, हम फ़ोन पे कहती हैं कब कर लो ना ये वो, तो फिर वो कहती है पल जाएगा यार, पल जाएगा।
मैं तो बिल्कुल सही इसको इवैल्यूएट किया था मैंने।
ये लाइन से मैं इरिटेट हो जाता हूँ। बच्चे पल जाते हैं, बच्चे तो पल जाते हैं अपने आप।
पाला जाता है उनको।
हाँ, मतलब I feel कि जब कोई, जब मैं श्योर नहीं हूँ और मेरे पास कोई प्लान नहीं है how to give a, I don't have the perfect resources. अब जैसे मैं देखता हूँ, एक बर्थडे पार्टी पे गए थे, वहाँ पे मैंने देखा every girl was having a, जिनके पास बच्चा था उनके साथ एक मेड थी, ठीक है, और वो मेड बच्चे का उतना ख्याल रख रही थी जितना माँ रखती है, और माँ चिल मार रही थी। I like that ना पार्ट, वो मुझे, वो भी मुझे अच्छा लगता है if you can give that. तो it's not, अगर अब लोग, अब ऐसा भी होता है ना कि अच्छा तुम्हारे पास भी तो ये हो सकता है, you can earn money and, and keep a maid, but I don't want to do that, ठीक है ना, मैं <laughs> वो भी नहीं चाहता हूँ। सो
ये वो भी नहीं चाहता, ये मेड के हाथ धुलवा धुलवा के यहाँ पे छिलवा देगा उसकी स्किन कि तुम्हारे हाथ गंदे हैं, तुमने अभी टेबल को हाथ लगाया था, इस पे डस्ट है।
शट अप। तो मेरा,
मैं बता रही हूँ, I was I was absolutely right in evaluating your mindset that you have set it.
so when did you, when did you finally decide?
वही शादी के दो तीन साल के बाद when we used to have that conversation, I remember I was दैट टाइम मतलब वो होता है ना कि शादी हो गई अब ठीक है, अब मेरे को एक बेबी चाहिए टाइप्स मेरे सारी फ्रेंड्स के हो रहे हैं।
और वो भी ना इसकी फ्रे, इसकी फ्रेंड इसको बोलती थी पूछ।
तो मैं तब मैं फिर इससे सीरियस कॉन्वर्जेशन हमारी तब हुई हैं कि क्या क्यों। और फिर जब मुझे समझ में आया तो ऐसा तो नहीं है ना कि मैं इसको बोलूँ कि यार तू कर ले, तू छोड़ मैं देख लूँगी, वो नहीं मैं चाहती। I want him to be an fifty fifty partner in raising a baby. That's the beauty of it ना, एक बच्चे को सब कुछ चाहिए।
राइट राइट
तो फिर मुझे ऐसा लगता था कि यार अगर एक बंदा इतना श्योर है कि मुझे नहीं चाहिए नहीं चाहिए तो फिर यार शायद चलो देखते हैं।
अगर
फिर मैं एक दो महीने के बाद, फिर एक दो महीने के बाद दोबारा ट्राई करती थी,
भाई अगर फिफ्टी फिफ्टी नहीं है ना तो तो करो या नहीं करो मगर बात ज़रूर करो और और लंबी बात करो और और चाहे दस लोगों से बात करो चाहे काउंसलिंग लो बट अगर आप पूरे husband and a wife are not in हाँ।
लड़ लो। If you're not equally excited, what's the point of creating a baby with him? If he doesn't want a baby, I want a baby.
नहीं वो भी उसके अलावा भी ना जो जो रिग्रेट्स है ना लोगों के my husband doesn't take care in any responsibilities वही वही बोल रहा हूँ मैं।
And that all comes down to kids, पता है? जब वो पति अंदर बैठ के वीडियो गेम में खेल रहा होगा ना और बीवी लगी होगी और वो थक चुकी होगी और एग्जॉस्ट हो चुकी होगी, तो वो बच्चे को ही मैन हैंडल करेगी फिर।
हाँ और प्यार प्यार जाएगा तेल लेने।
बीइंग ह्यूमन है वो तो मैं तो गद्दियाँ पटक देती हूँ ना, मैं तो गद्दियाँ पटक के अपना काम कर लेती हूँ, बट फिर बच्चे को खींचा नहीं होता।
हम्म, तारे छुपाई हुई हैं हम्म। तो तो when did you finally decide is what the question was
तो three years, I think three years four years I used to keep asking him. I still remember मैंने इसको एक बार बोला था, अब भी मोस्ट रिसेंटली कोविड के बाद भी, कि मैंने कहा हम ना 2000 मतलब तो हमारी स्ट्रगल ही चल रही थी और स्ट्रगल भी क्या ही स्ट्रगल की है हमने, uh, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, अब छोड़ो, but it's like touching ground zero and you know and staying there for like years.
और वो नहीं हो पाता अगर आप बच्चा होता तो समझ रहे हो?
<laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है, it's all in your head.
कि कि सारे नहीं यार नहीं।
मैं तो आज भी ये चीज़ बोलती हूँ और मैं हमेशा बोलती हूँ, because I am that kind of person that I feel that I have the power and the capability to do whatever I want to do. एक तेरे को बात बता देती हूँ, व्हेन यू थिंक, अब मैं तेरे को एक एक एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है। व्हेन यू थिंक दैट अब कल क्या होगा, ठीक है, when you are running out of resources और you know that it is only two percent और अब कल क्या होगा, so the speed with which you run, आपने कभी सोचा नहीं होगा आप इतनी तेज़ भाग सकते हो।
हम्म।
यही लाइफ का सच है, क्योंकि हम इंसान जो है ना वो सर्वाइवल हमारे में इंस्टिंक्ट है।
नहीं that I
सो I feel कि जो भी सिचुएशन होती है ना, इंसान उसके हिसाब से तीन पाँच कर लेता है।
that I agree
तो मैं तो ये मानती हूँ, मैं ये नहीं कह रही कि मुझे चाहिए मुझे ला दे, नहीं, अब मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए। एंड आई at this पॉइंट नहीं, आ, मैं आऊँगी उस पर भी बाद में बताऊँगी, बट मैं मैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे।
अच्छा अब क्यों नहीं चाहिए? अब क्यों नहीं चाहिए? हाँ। हम्म।
तो मैं ये कह रही हूँ कि अगर आप जिस भी हालात में होते हो आप अपना जुगाड़ कर लेते हो, वो तो पक्की बात है। वो मैं ये नहीं, माओ वाली बात नहीं कर रही कि हर बच्चा अपनी किस्मत लेके आता है। हमने बहुत डायलॉग सुने हैं, <laughs> हम तो दस दिन कर सकते हैं पॉडकास्ट।
आ, अच्छा मेरी बात सुन, अच्छा मेरी बात सुन, हमने अपनी जॉब छोड़ी, उसके बाद हमने हम दो महीने के लिए गोवा चले गए, ठीक है, कि हम हमने आज तक एक लंबा हॉलीडे लिया ही नहीं है, हम नौकरी में ही फंसे, ठीक है।
हाँ। हम्म। तो वो भी जाता हमारे साथ, मतलब जाती।
अच्छा ठीक है, उसके बाद हमने अपने सारे एसेट्स लिक्विड करके हमने सोचा कि जो भी होगा जेब में पैसे होने चाहिए, काम जब भी आएगा आएगा, पहले हम अपना ध्यान देंगे कि how what we want to create, how we want to create.
हाँ। या
उसमें हमने तीन चार साल निकाल दिए, ठीक है, तीन साल, हाँ, एक बीच में कोविड आ गया, things happen with your dad and all, ठीक है, चलो वो निकाल दिए।
ठीक है। हम्म हम्म
उसके बाद अगर तेरे पास एक बच्चा होता तो तेरे में इतनी हिम्मत होती कि तू फिर भी अपना पैशन परस्यू करके नहीं होती है।
हम्म। Of course. Have I ever, ever in these five years, I have fallen sick, I have been down, ठीक है, मतलब हेल्थ वाइज बोल रही हूँ, that no one would do it, but have I ever said no I can't do it today?
हम्म। No you did not.
हाँ ना, बस इसीलिए मुझे अपने ऊपर विश्वास है ना, मैं वो बोल रही हूँ कि I am that kind of person, like you know yourself, I also know myself, so I don't buy all this.
हम्म। मुझे अपने ऊपर नहीं है ना। Hmm.
But having said that, your reason was completely agreeable, because मेरा पॉइंट उसके बाद यही आता कि तू अगर हंड्रेड परसेंट श्योर है and you are not willing, so I don't want to raise a baby on my own, फिर मेरे को क्या पॉइंट क्या है?
अच्छा। अच्छा। अगर मैं तेरे को अभी तेरे को ये लग रहा है, अभी तू ये ये बोल रही है, मैं इसको अग्री नहीं कर रहा।
The beauty. अच्छा, अब हमारा डिस्कशन क्यों हो रहा है यार?
नहीं नहीं नहीं, तेरे को पता है अगर तू आज से चार साल पहले बच्चा कर लेती तो आज वो कौन सी क्लास में होता?
<laughs> हाँ, कोई क्लास में नहीं
तो ये अब इसकी उल्टी बातें है ना।
यार, क्या क्लास?
अब आप उसको, अब आप ये नहीं सोचोगे कि अच्छा कौन सा स्कूल, अच्छा school, you know this and that, ठीक है।
अच्छा अच्छा, नहीं, सिक्स्थ में बच्चे आजकल फर्स्ट में जा रहे हैं। सिक्स्थ में बच-, छः साल के होके बच्चे फर्स्ट में जा रहे हैं, दिल्ली गवर्नमेंट का रूल आ गया है, ठीक है।
अच्छा, और, और जो, और जो
तो चार साल का होता घर में होता, मैं पढ़ा रही होती उसको रोज A B C D one two three four.
ये पता है कहती है, मैंने इसको बोला हम ट्रैवल करते हैं इधर उधर कुछ भी करते हैं, ठीक है, तो हमें तो यही टेंशन रहती है स्कूल, स्कूल से लेके आना, स्कूल जाना।
क्या ट्रैवल करते हैं यार,
पता है कहती है, कहती है मैं होम स्कूलिंग में पढ़ाऊंगी ही नहीं, मैं अपना खुद पढ़ा लूंगी बच्चे को।
मैं तो करती, मैं खुद पढ़ाऊंगी।
ऐसी बातों से कैसे बंदा ना डरे।
अरे टाइम, मतलब मैं वही बोल रही हूँ ना कि you, you, you have thought that it is, my God, it is so difficult, it is like climbing Everest, पूरी दुनिया में तीन ही लोगों ने किया, मुझसे तो नहीं हो पाएगा।
hmm.
तो तुम्हारा स्वीट सरेंडर चल रहा है, और मेरे को लगता है कि I will become a super woman, and I have always become a super woman when I have given a task.
So why did you not, why did you not push, why did you not push me and force me?
तो because I wanted to raise a baby with you, because you were very certain, were you not?
So, so did you sacrifice is the question.
Yeah, I did.
Why?
वही पूछ रहे हैं ना लोग।
Because हाँ मतलब मैंने इसलिए किया क्योंकि अगर मुझे करना है तो मुझे तेरे साथ करना है and then I want to feel that मतलब जो हम दोनों को एक दूसरे के साथ फील होता है, ठीक है?
फिफ्टी फिफ्टी हम्म।
I want our baby to feel that हम तीनों के बीच में that bond and if it is not happening because somebody is not ready somebody don't want it तो फिर यार पॉइंट नहीं है उस चीज़ का ना। एक ज़िंदगी it's not a toy that I can bring
जैसे तूने पहले मेरे साथ जैसे तूने मेरे साथ किया था पहले साल जब लैला को मैं लाया था because you did not want a dog और मैं ले आया था। एग्जाम्पल तो वही है ना।
हाँ हम्म।
और फिर पहले एक साल तक तो ये परेशान और दुखी रही थी।
तो मैं परेशान और दुखी रही और तूने और मुझे ऐसा भी लगता था कि मेरे को जो तुझे टाइम देना चाहिए था because there were no friends nothing there in Hyderabad I was completely alone you were spending four four hours with Laila and I used to feel irritated क्योंकि I was not ready for it I used to love pets मेरे घर में भी थे बचपन में बट आप मतलब आप मेंटली तो रेडी होते हो ना उस चीज़ के लिए, आपसे पूछा जाता है बट आपके ऊपर थोपा नहीं जाता।
वो मैंने लैला को दिया। तो वही एग्जाम्पल है ये कि आप रेडी नहीं हो, आप रेडी नहीं हो और
तो ये एग्ज़ाम ये डिफरेंस है हम दोनों के बीच में। <laughs> That I always respected what you want.
and I did not
No, you always do what you want to do.
but तूने बोला हमने मिलके डिसाइड किया है बच्चे नहीं करने का।
क्या मिलके डिसाइड किया है? अरे वो तूने नहीं करने थे तो फिर मैंने I went along with it. That's the reality of it, isn't it?
भाई क्लैरिफाई कर दे क्योंकि क्योंकि देख अगर कोई अगर कोई ऐसा है जो कि उस तरह से सोचे कि मैं सेक्रीफाइस कर लूं।
ये रियलिटी है। हम्म। देखो मैं आपको एक बात नहीं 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 एक देखो एक व्हाट इज़ देयर एक एक चीज नहीं नहीं ठीक है चला ही दे फिर।
पंखा चला दूं क्या? गर्मी लग रही है तेरे को? हाँ। <laughs> ऐसे ऐसे पंखा चला गया।
भाई ये बड़े हीटेड डिस्कशन हो रहे हैं। ये उसका सवाल तो मुझे लगता है पीछे रह गया, हम बहुत आगे निकल चुके हैं। अच्छा तो मैं क्या बोल रही थी? हाँ मैं ये कह रही हूँ कि अगर आपका पार्टनर आपको वो बोलता है, अब मैंने जैसे आपको बताया कि मैं चाहती हूँ कि उस बच्चे को उतना प्यार, उतनी मतलब वो समझ रहे हो दैट फीलिंग ऑफ वननेस उसको वो मिले जितनी मुझसे उतनी इससे and together we feel like a family. That's my idea of raising a kid, that's how I would want to raise a kid. But अगर तेरी तरफ से इट इज़ वेरी क्लियर तो मुझे पता है that you not ready for it and I don't want to थोपोफाई something on you because वो जो बंदा है उसके भी तो इमोशंस हैं, उसकी भी तो फीलिंग्स हैं।
हम्म। मेरी बात करिए तू?
एक छोटा बेबी जो भी आएगा गर्ल, तो उसकी भी तो इमोशन है, उसकी भी तो फीलिंग है।
अच्छा मैंने कहा मेरी फीलिंग की केयर।
वो नॉन लिविंग आइटम तो नहीं है कि मैं मेरे को चाहिए तेरे को नहीं चाहिए तो मैं क्यों सेक्रीफाइस करूं, वो नहीं हो सकता। So you have to weigh what you are gaining and what you are losing. So I was not losing much, so I went along with it.
So how, अच्छा अगला क्वेश्चन में आ जाते हैं, मैं फिर अपना सवाल से बाद में पूछूं। Do you ever think how life would be different, good और bad if you decide to give birth और अडॉप्ट? जैसे तुम अपने अपनी फ्रेंड के घर जाती हो और उसकी बेटी के साथ तुम्हारा काफ़ी लगाव है, ठीक है, और you you consider her like your daughter, है ना, वो भी तुझे वैसे ही कंसिडर करती है।
Hmm.
तो तुझे वो फीलिंग आती है उसके साथ मिल के बैठ करके, है ना? तो फिर उस टाइम पे तू मिस करती है?
ऑफ कोर्स।
ये मेरे पे अटैक करने के लिए नहीं है, ये लोगों को हेल्प करने के लिए मैं पहले बता दूँ। हाँ, तो उस मोड से बाहर आ जाओ कि तुम मुझे कुछ हम्म।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, मैं नहीं, मैं किसी उस मोड में नहीं हूँ, बट मैं अ, बड़ी ट्रू फीलिंग्स बता रही हूँ कि कई बार ऐसे मोमेंट्स आते हैं जब आपको लगता है कि आपको भी चाहिए, बिकॉज आपको लगता है कि यार मतलब अगर अपना बेबी हो, ठीक है, तो उसके ऊ- आगे पीछे ना फिर आपका मतलब your world is so complete, you don't need anything.
अपनी अपनी ट्रू फीलिंग बताओ।
My world is still complete, I don't need anyone apart from me. That is who I have become now as a person, I am very happy with it. But that is also, हाँ हाँ, that is also an emotion which comes in your mind.
मैं मैं भी तो हूँ बीच में।
तो अब वो जो उनकी, उसकी मेरी फ्रेंड की जो डॉटर है, और एक्चुअली में जो हम तीन फ्रेंड्स हैं उसमें सबसे पहले जो बेबी हुआ था मेरी एक फ्रेंड का, she has a different kind of bond with me, so वो भी बड़ा स्पेशल है। अब जो एक छोटी है, उससे छोटी, उसके साथ मेरा एक डिफरेंट टाइप ऑफ बॉन्ड है। तो आई अंडरस्टैंड कि मतलब मेरे तो नहीं है, बट मुझे वो प्यार मिलता है, और कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि I need more of it, मैं कितने दिन जा सकती हूँ ना और रह सकती हूँ। तो sometimes I miss it and sometimes I feel that I also want that kind of companionship coming from a daughter. मतलब डॉटर ही मुझे अच्छी लगती है, तो मैं कभी-कभी उसको मिस करती हूँ, बट मैं अब, मैं हाँ मतलब मुझे ऐसा नहीं है कि आई एम इन डिप्रेशन या I am in, I am okay with that, it was my choice and I am completely okay with that, but human mind, हाँ वो, वो आती हैं, वो उनको सजाती हैं, छोटे छोटे लहंगे चोली ये वो, तो मेरा तो बड़ा मन करता है, आपको तो पता है मैं कैसी हूँ।
अब बॉय, अब अगर बॉय हो जाता तो फिर बहुत गड़बड़ हो जाती। hmm. But you feel you feel that. और फिर जब तू घर आ जाती है तो फिर वो फीलिंग रहती है या वो फीलिंग चली जाती है?
नहीं मतलब हाँ, वो सब साइड हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। I feel very content with my life. मतलब आई डोंट हैव, देखो सिंपल सी बात ये है कि it's a choice that you make, whatever the situation is, he want, he doesn't want, I want, whatever it is, whatever you decide. अब अगर मैं बेबी कर लेती और वो होता चार पाँच साल का और ये उस चीज़ मतलब ये समझ नहीं पा रहा होता, तो मुझे लगता है कि आज मैं यहाँ पे बैठ के इतनी खुश नहीं होती जितनी मैं अभी अपनी करंट सिचुएशन में हूँ।
नहीं, ऐसा तो नहीं है, प्यार तो ऐसा कहते हैं ना सबसे प्यार हो जाता है, तो बच्चे से भी हो जाता है। ऐसा कुछ तो है नहीं कि अब, अब तो ऐसा है नहीं कि तू जब हाइपोथेटिकली तू मुझसे ज़बरदस्ती बोलती करना है करना है करना है, ठीक है, मैं नहीं करता, मगर अ, समझ हम कर लेते, ठीक है, तो ऐसा तो है नहीं कि मैं उससे नफरत करता, राइट?
यार यार नफरत करने, तूने, तूने कब बोला कि कर लेता?
अब तुमने मैं लैला से भी तो तुम्हें उतना, तुम्हें मुझसे ज़्यादा प्यार करती हो लैला से।
तुमने कब बोला कि कर लेता? तुमने नहीं बोला कर लेता।
हाँ,
हाँ मैं वही बोल रही हूँ कि आपको ये देखो, ये आपकी चॉइस है, सिचुएशन जो मर्जी हो।
ये मुझे ये मुझे विलन बना रही है।
नहीं नहीं नहीं, ये आपकी चॉइस है, सिचुएशन जो मर्जी हो। उसके बाद आपने एक बार डिसीजन ले लिया, then you will feel a lot of things and there are sometimes, मतलब मैंने ही इसको बहुत बार बोला कि अच्छा मैंने बच्चे नहीं किए, बच्चे ऐसे होते हैं, छोड़ना, मैं तो बड़ी खुश हूँ।
ये उन बड़े बच्चों को देख के बात कर रही है जो हमारे आसपास होते हैं, बच्चे नहीं बड़े बच्चे, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं।
हाँ। <laughs> तो हाँ, बड़े बड़े बच्चे, तो मैं तो आपको मिक्स फीलिंग्स आती हैं and you live with it and there is nothing to worry about.
But इस मिक्स फीलिंग्स में से देखना कि अगर आपको बाद में लगे कि यार मैंने क्या कर लिया, उससे अच्छा ये है कि आप पहले ही डिसाइड कर लो।
नहीं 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 नहीं, मुझे लाइफ में एक चीज़ मेरे को लाइफ में कभी नहीं होगी और वो है रिग्रेट्स, बिकॉज मेरा सॉर्टेड है।
मेरी वजह से।
If it is my mistake I own it, I learn from it and I move on, regrets नहीं। तो वैसे हम चाइल्ड फ्री खुश हैं।
Do you थिंक दैट, सही सवाल आ गया, do you think you might regret this later in life?
नहीं, ऐसा नहीं होता। I don't think so.
Later in life मेरे को तो लगता है बच्चे के साथ।
यार इतने बच्चे होते हैं तुम्हारे आसपास, इसकी सिस्टर की बेटी है, मेरी फ्रेंड्स की तीन बेटियां हैं, ठीक है, and then I have my sister, Tintin है, चिंटा है, तो मेरे आसपास बहुत बच्चे हैं जिनके साथ मैं अपना कनेक्शन बना सकती हूँ।
हाँ, जब तू जब तू अपने,
और कौन नहीं आता यार मासियों के पास, मुझे तो लगता है मैं दुनिया की नंबर वन मासी हूँ।
मैं उसी पॉइंट पे आ रहा था, जब तू अपने फ्रेंड्स के घर जाती है तो वो अपनी मम्मियों को छोड़ के तेरे साथ टाइम स्पेंड करना चाहती हैं एक एक दो दो तीन तीन दिन, और वो बोलते हैं कि आई, वो तेरे से ज़्यादा क्लोजनेस शो करती हैं उस समय, तो उनको अपनी मम्मियाँ नहीं पसंद आती उस टाइम पे, क्योंकि मम्मियाँ कंट्रोल करती हैं, चीज़ें करती हैं।
हम्म। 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 मम्मियाँ मना करती हैं ना।
तू मासी बन के खुश है ना यार?
मैं खुश हूँ, I am getting getting a part of it, I am happy with that. तो मतलब मेरे को रिग्रेट नहीं है।
हाँ, जैसे हाँ, खुद का नहीं चाहिए, दूसरों के साथ खेल लो। Okay, how do you deal and और and respond to questions और judgement reactions from relatives and others? We have pass that phase, है ना?
I think we pass that stage.
वो थर्टीज में होता है।
वो हाँ, मतलब वो जब आपकी नई नई शादी होती है तो चार पाँच साल चलता है, इनको दादी बना दो, इनको नानी बना दो, तो हंस के निकल जाओ यार, क्या ही करना है, कुछ कर नहीं सकते आप।
देखो यू,
मतलब you can't control people, so they will say what they have to say, and they will be people who are really close to you, maybe your parents and your
मतलब मुझे ऐसा लगता है कि चलो अब देखो, मैंने तो,
in laws. तो आप उनको कुछ वापस जवाब नहीं दे सकते, बट हाँ।
हाँ, मैंने तो अपनी लाइफ में डिसीजन लिया हुआ था और मैंने इसको इसको बताया पहले ही शादी के, ताकि एटलीस्ट अगर, because I was thinking to have a future with her and you know उस तरह से, तभी मैंने वो बात करी, तभी हमने वो बात करी होगी ना कभी, जब मैंने बताया होगा तो मैं ऐसे रैंडम किसी लड़की को तो मैं बताऊंगा नहीं।
हम्म, I think so.
अब आ, मैंने वो डिसीजन ले लिया था, मेरे को पता था तुम्हारे साथ रह के I was और all the more confident that you will support my decision, ठीक है ना?
Oh my God, मैं अपने मस्त थी।
That's that's how you are कि चलो हम मिलके, हम कोई भी चीज़ डिस्कस करके बात करके ही करते हैं, लड़ के नहीं करते हैं, है ना? कि हमने लड़ाई कर ली और हमने फिर कोई एक बंदे ने डिसीजन ले लिया और फिर दूसरे ने बोला हाँ हाँ जो तू करना कर ले, ऐसा नहीं है।
हम्म।
हम लोग मिल के डिस्कस करके करते हैं। तो वो डिस्कशंस भी हुई हैं और काफ़ी बार हुई हैं, काफ़ी साल तक एक एक बार वो रीबाउंड भी आया है।
हम्म।
काफ़ी सारे लोग हमारे ही स्टेज में होते होंगे जिसमें एक बंदा सोच के बैठा है कि नहीं कर सकता, मुझे नहीं करना, ठीक है, और उसके कोई भी रीजंस हो सकते हैं।
हम्म।
दूसरा बंदा श्योर नहीं है और because of the society pressure, और जो कि लड़कियों पे ज़्यादा होता है, लोग डिसीजन ले लेते हैं बच्चे करने का।
हम्म। हम्म।
इसीलिए ऐसा मुझे लगता है कि आज तक ये चीज़ें बहुत कम निकल के आई हैं कि लोग डिसाइड कर लें कि we are going to be child free. मेरे को ऐसा लगता है कि लोग सोसाइटी प्रेशर या सोसाइटी सजेशंस की वजह से बच्चे करते ही जा रहे थे, ठीक है।
<laughs>
हाँ ठीक है, मतलब I have so many people around me who are who are getting divorce and all that stuff.
No I don't have people hmm
और जब मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई वो वो लोग बोल रहे हैं मेरी शादी में पहले दिन से प्रॉब्लम थी, क्यों करे बच्चे?
मतलब आज तक आज हाँ सुन लो।
क्योंकि मम्मी पापा ने कहा कि बच्चा कर लो सब ठीक हो जाएगा।
मतलब आज की दुनिया में भी माँ बाप ये डायलॉग मार रहे हैं कि you know have a हाँ हाँ मेरे आसपास बहुत मारे हैं और सब कुछ ठीक हो जाएगा और कुछ ठीक नहीं होता।
बहुत ज़्यादा मार रहे हैं, क्यों नहीं होता
Because the problem is not solved by having another dog in the house, the problem is with you, so we need to sort it. मतलब मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ कि हस्बैंड वाइफ में प्रॉब्लम है तो वो बात करने से हो गए, एक एक और बच्चा लाने से कुछ नहीं होने वाला।
यार?
हाई क्यूट, फिर तो मतलब कि लड़ने का टाइम ही ना मिले, यही ना कि बीवी इतनी बिजी हो जाए <laughs> बीवी इतनी बिजी हो जाए बेचारी, ना सोने का टाइम मिले ना खाने का टाइम मिले, लड़ेगी कैसे यार।
वो ये सोचते हैं कि बिजी हो जाएंगे। सोच एक एक बंदा अपने जोक है, जोक आया मुझे, गंदा जोक है सुन लो।
ओ यार।
एक बंदा जाए अपनी मम्मी के पास या पापा के पास कि पापा आपने किससे शादी करा दी है तो बहुत खर्चा कराती है, पर्स कपड़े ये ये लेके, मेरे को तो पता ही नहीं था मेरी आधी सैलरी इसमें चली जाएगी।
हम्म।
माँ बाप ने बोला बच्चा कर ले सब ठीक हो जाएगा, तो बच्चा कर ली, बीवी के पास टाइम ही नहीं है एंजॉय करने का, तेरे पास तो देख कितना टाइम है।
अरे आजकल सब कुछ ऑनलाइन हो जाता है, उल्टा अपने साथ बच्चे के भी मैचिंग मंगाओ, डबल खर्चा। हम्म, हमसे टिप ले लो। <laughs> और बताओ क्या कहते हैं माँ बाप कमरे में बुला के।
और क्या कहते हैं माँ बाप माँ। तो have you seen people around you जब तुम छोटे होते थे जिनके बच्चे नहीं हैं और उन्होंने डिसाइड किया है कि हमारे बच्चे नहीं हैं,
यार मैं तो बड़ी फैसिनेट होती थी ऐसे लोगों से, क्योंकि हमारे वहाँ पे ना चार भाई बहन थे, ठीक है, they were all very highly posted government officials and they decided not to get married
थे ऐसे? यार ये तो बेस्ट है,
and they were living in their मतलब बड़ी कोठी में, चार भाई बहन साथ में रहते थे, मतलब that was like the party house.
भाई बहन साथ इंजॉय कैसे करते थे वो लाइफ को फुल।
और अब एक एक ने, अब बुढ़े हो चुके हैं, अब एक एक ने दो दो नौकर रखे हुए हैं, चार गाड़ियाँ, चार ड्राइवर और पर्सनल दो दो नौकर। <laughs> मतलब मैं बता रही हूँ कि they did not spend, <laughs> they did not spend anything on anyone and they lived a very good life.
दिस वरीज मी कि तू इतना खुश होके बता रही।
मतलब इट्स नॉट, मतलब एक होता ना, एक फैमिली वे होता है, ठीक है यार, वो एक तरीका बनाया हुआ है।
इससे मुझे याद आया,
वो तो लगता है सब स्कैम ही है वैसे। अब तो मैं ऐसी बातें बोल देती हूँ, फिर तुम लोग मुझे बोलोगे ऐसे बोलती है, बट मैं तो सच्ची बोलती हूँ, मुझे तो सब स्कैम लगता है। बट हाँ, मुझे सब स्कैम लगता है, बट आपको कंपेनियनशिप ही तो चाहिए ज़िंदगी में, स्टार्टिंग से एंड तक, मतलब टाइम पास ही तो करना है।
आते हैं इस पे भी आते हैं। नहीं बट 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 तू अपने फ्रेंड के घर जाती है बच्चे के साथ, तेरे को मज़ा तो आता है, वो वो कंपेनियनशिप थोड़ी मिलेगी कहीं और।
हाँ तो मैं वही तो कंपेनियनशिप ही है। अरे वो तुम्हें अपने पति से भी मिल सकती है, तेरे से मिल रही है ना मुझे, अब घर आके मैं रोती थोड़ी हूँ।
पता नहीं, यू विल टेल दैट.
अब अगर नहीं शादी होती तो क्या पता मुझे अपने भाई बहनों से मिलती रहती, उनकी भी नहीं होती, हमारे पास कोई होता ही नहीं, हम तीनों ही लगे रहते, समझ रहे हैं?
हाँ यार मेरे दिमाग में कुछ आया था, मैं भूल गया।
अभी तेरी बात होते होते, क्योंकि किसी ने हाँ स्कैम, अरे वाह, ठीक है, तो स्कैम पे आते हैं।
स्कैम है।
अभी अ, बता उसके नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं, अभी किसी और का है, बट उससे पहले मैं आपको एक पॉइंट बताता हूँ, क्योंकि ये भी एक डीएम ही आया था, मुझे इतने डीएम याद हैं, ठीक है।
यार उसका नेक्स्ट क्वेश्चन तो उठा ले, अपनी बातें कर रहा है। अच्छा।
तो एक डीएम आया था जिसमें एक लड़की ने पूछा कि अ, मुझे भी पता है कि मुझे बच्चा नहीं करना है, ठीक है, और मेरा boyfriend they are planning to get married, हम दोनों डिसाइड कर रहे हैं, बट हम एक चीज़ पर स्टक हैं कि फ्यूचर का क्या होगा।
चीज़ के फ्यूचर का।
जैसे they are they are जैसे मैं माँ बाप या बाकी लोग भी पूछते हैं ना, मेरी मम्मी ने पूछा है कि तुम्हारे तुम्हारे हाँ हाँ कि तुम्हारे फ्यूचर आगे जाके जब बड़े हो जाएंगे आप लोग, जब एक एज हो जाएगी, वो वाला फ्यूचर की बात है, एल आई सी पॉलिसी
मतलब they getting married. तो यार देखो सिंपल सी जो बात है वो ये होती है कि I can not have a kid, give my twenty years to someone, ठीक है, पहले मैं घिसटूँ, ये तो हमारा, मेरे को, मैं मैं दोबारा से बोलती हूँ, अच्छे से समझाऊंगी अब, ठीक है, सुनो अब।
किस तू
ये तो मुझे कल्चर ही बड़ा ख़राब लगता है, sorry I am saying this but I will tell you why I am saying this. पहले आप एक बच्चा पैदा करो, आप अपने अपने आप को डेडिकेट कर दो, you completely give yourself up for that kid. बीस साल, इक्कीस साल, बाईस साल, पच्चीस साल वो पढ़ पढ़ा के अपनी नौकरी करने सेटल हो गया, ठीक है। उसके बाद तब तक आप बुढ़े हो गए, उसके बाद आप ऐसे उसको देख रहे हो कि भाई तू कहाँ है, आजा हमारे साथ रह, हमें देख, हमें पाल। मतलब जब उसका लाइफ में कुछ करने का टाइम आया है तो आप उसको कंटेन कर रहे हो, कंट्रोल कर रहे हो एक जगह, और आप, आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो आपकी सेवा करे। ये जो है ना कल्चर कि पहले मैंने दिया तेरे को पच्चीस साल, अब तू मुझे बीस साल दे, चाहे तू गाली निकाल, और ये हो रहा है because everybody is getting so regretful about what they've done their entire life. कि तभी तो मैं बोलती हूँ कि मैं अच्छी हूँ यार, मैंने नहीं किए, क्योंकि ना तो मुझे बूढ़े होके रिग्रेट में जाना है कि ओ माई गॉड मैंने पूरी ज़िंदगी तेरे पे लगा दी और अब तो तू मुझसे इस तरह से बात करती है, ये नहीं हो सकता। और ना ही मैं उससे ये एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि तू अपना सारा कुछ छोड़ छाड़ के मेरी सेवा में लग जा। क्यों भाई, नहीं, मेरा जो होगा मैं देख लूँगी, तुम अच्छा जहाँ हो।
मुझे कितना पता था, मैं इसकी अभी स्टोरी बना रहा था ये बात करते करते इंस्टा पे डालने की, बट इस सवाल का जवाब मैं भी, मैंने ही सवाल निकाला, इस सवाल पे मैं भी निकाल सकता था कुछ ना कुछ बताने को, और मैं लगा देता पंद्रह मिनट, ठीक है। मुझे पता था ये एग्जैक्टली क्या बोलेगी और इतना मज़ेदार बोलेगी कि आपके दिमाग में छप जाएगा। I am a good manager.
नहीं करना है यार। मैं कहने का मतलब यह है कि अपना, if you have a baby you give what your baby needs. छोटा बच्चा उसको जितना टाइम चाहिए दो, but give yourself that time. Be the person who you are, don't lose yourself, don't lose the part of you who you are, वो मत खो because you are a mother, because eventually you will regret.
उस बंदे को, उस लड़की को, उस लड़की को मैंने रिस्पॉन्ड नहीं किया।
And क्यों?
ऐसा बहुत कम होता है कि मैं उसका, क्योंकि मेरे को पता नहीं था उसको कैसे जवाब देना, क्योंकि मेरा जवाब उसके लिए था, मेरा जवाब उसके लिए था कि अगर आप बच्चे को फ्यूचर इंश्योरेंस पॉलिसी बोलता हूँ मैं इसको, की तरह ट्रीट कर रहे हो, you should not have a child, you are not एक ना मेरे को ऐसा लगता है कि एलिजिबिलिटी, यार हम लाइसेंस नहीं लेते गाड़ी चलाने के लिए। आप गाड़ी चलाने के लिए लाइसेंस क्यों लेते हो? क्योंकि आपसे किसी का, किसी इंसान का नुकसान हो सकता है, कोई कोई लाइफ भी जा सकती है, ठीक है, या उसके आप लाइफ अफेक्ट कर सकते हो, कोई लंगड़ा हो सकता है आपकी वजह से, ठीक है।
कुछ हो ना जाए जान का। तो बच्चा पैदा कर रहे हो आप, उसका आपका टेस्ट नहीं देना आपको?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि ये ह्यूमन जो ये स्कैम इसलिए है कि भैंस की आंख आप आप किसी को एक नई लाइफ दे रहे हो,
<laughs> कोई टेस्ट रखवा देगा, सरकार को आइडिया आ जाएगा। अब सरकार देगी छापा मार के, approved you can have a baby.
उसकी लाइफ आप कंट्रोल कर रहे हो, उसे पेल उसे पेल पेल के आप पढ़ा रहे हो, वो पैदा होने के बाद इसकी बात ही खत्म हो रही, वो बड़ा हो गया, उसको ये बड़े होके रियलाइज हुआ कि lollipop, ice cream, chewing gum, chocolate, इस सब के अलावा जब बड़े होके अच्छा पढ़ना भी पड़ता है, ठीक है, मतलब पढ़ना पड़ता है, उसके बाद कमाना भी पड़ता है।
<laughs> This is actually a good idea. Pollution control नहीं, पोल्यूशन नहीं, पॉपुलेशन। <laughs> मैं इमेजिन कर रही हूँ यार ये इसकी तो सुई उस पर अटक जाती है कि अरे मेरा बच्चा वो स्कूल जाएगा, ये उसमें ट्रॉमेटाइज हो जाए, भाई क्या हुआ है तेरे साथ स्कूल में।
पढ़ने की प्रॉब्लम नहीं है, पढ़ने की problem, the the world has become, the world has become, सुन मेरी बात, the world has become so competitive कि अ, अभी वो तेरी बहन की बेटी ट्वेल्थ में है, उसकी हालत खराब, तू ट्वेल्थ में है तो ट्वेल्थ में है तो ट्वेल्थ में है तो ट्वेल्थ में है, तू खा क्यों रही है तो ट्वेल्थ में है, तू मैगी क्यों खा रही है तो ट्वेल्थ में है, ठीक है।
<laughs> वही है या। अरे मैंने उसको बोला तेरे अस्सी आने उसका कोई फायदा नहीं है, इसलिए चिल मार, साठ लाख बाद में तो वैसे भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम ही है।
फायदा अब देखो, इतनी इतनी पढ़ाई करने के बाद फायदा नहीं है, फायदा नहीं है, उसके बाद वो बाहर जाके वो चीज़ काम भी नहीं आती है, ठीक है। आधी हमारे एजुकेशन सिस्टम फक्ड है, ठीक है।
अरे देखो यार, तुम ना ऐसी बातें मत करो, तुमने नहीं पालना है, या तो तुमने पालना हो, मैं तो ये सारे रूल्स अप्लाई ही नहीं करती हूँ।
क्यों नहीं करूँ मैं? हाँ मैं अच्छा अच्छा चलो, अच्छा चलो, अच्छा चलो, ये तो कहती है स्कूल ही मत भेजो,
बच्चे की कैपेबिलिटी देखो, नहीं बच्चे की कैपेबिलिटी देखो, उसके बस की है कुछ करना तो उस पर मेहनत करो, नहीं है चिल मार, देखी जाएगी।
और नहीं है तो आगे जाके क्या करेगा वो?
मिठाई की दुकान खोलेगा। <laughs> क्या फर्क पड़ता है यार। मेरी एक बात सुन, मैं तुझे एक बात बताऊं, किसी ने, मैंने मैं ना बहुत कम चीज़ें पढ़ी हैं लाइफ में।
मैं इंश्योरेंस पॉलिसी की बात कर रहा था।
<laughs> अच्छा तू अपनी बात खत्म।
हाँ नहीं नहीं बोल बोल बोल, तेरा मजेदार है।
मैंने बहुत कम चीज़ें पढ़ी हैं लाइफ में, बट मैंने ना एक कहीं कोट पढ़ा था, इंस्टा ही होगा, कि एक मतलब नहीं इंस्टा नहीं होगा, कहीं तो मैंने पढ़ा था कि एक सीईओ, ठीक है, who brings work at home and has like billions of dollars in his bank account is not a happy person as compared to a rickshaw wala who has managed to get 500 rupees, considering he only wants, मतलब he only wanted 350 for dinner और जो भी पौवा के लिए, बट उसको 500 मिले, वो ज़्यादा खुश है, वो ज़्यादा अमीर है, वो ज़्यादा कंटेंट है, वो अपने घर जाके अपने परिवार वालों के साथ ज़्यादा अच्छे से टाइम पास करता है, और it is a happy place, it's a happy family, he has a more content heart, so it doesn't matter.
पौआ पौआ,
ये मैं समझा देती अगर मेरा बच्चा हो तो मैं तो निकल गई होती यहाँ से। <laughs> ये दुनिया छोड़ दी होती मैंने।
अब आपको समझ आई है? अच्छा, this all this all what she said justifies the fact why I did not want to have a child, you know.
<laughs>
Thank you guys,
I think we are we are poles apart.
we are done.
We are <laughs> जब मैं We are poles apart when it comes to <laughs> ideas about raising a kid. बेचारा क्या होता उसका <laughs> आधा दिन वो अजीब ज़िंदगी जीती और आधा दिन वो अजीब ज़िंदगी जीती जीती यार।
That's why जीता या जीती हाँ। अगर लड़का हो जाता तो क्या करती?
ओहो। <laughs> मैं तो मैं तो अपसेट हो जाती है चेक शर्टें उनकी टी शर्ट भी क्यूट नहीं आती है पता है?
सोचो एक एक सो, सोचो अच्छा इमेजिन करो एक सरदार लड़का ठीक है छोटी सी जूड़ी तो हम बनाते हैं उसके सिर पे जूड़ी होती है उसकी ठीक है और और वो और वो मैं जैसे बैठा हूँ सोफे पे और ऐसे घूम के देखा तो वो बेडरूम से इसके साथ स्कर्ट पहन के बाहर आ रहा है क्योंकि इसका तो मन वही है।
मतलब they have ओहो। हाँ जूड़ी तो क्यूट लगती बट जब बड़ा होता था फिर तो ओहो हो <laughs> मैं तो ओ shit
Tell all positives need to show to my mom <laughs> I like this question चलो एक काम करते हैं अब यहाँ हमारा ये पॉडकास्ट काफ़ी लंबा हो गया। हमने सोचा है कि थर्टी टू फोर्टी मिनट्स का पॉडकास्ट रखेंगे और मैडम ने भी बताया कि टाइम थोड़ा सा ओवर हो चुका है। तो let's park this one because मुझे लगता है ये अपने आप में ही पॉजिटिव्स ही अपने आप में एक काफ़ी बड़ा पॉडकास्ट है। और अपनी मम्मी को दिखाने के लिए मत करो, वो हमें हमें गालियाँ निकालेंगे यार, ऐसे मत करो, खुद रीज़न ढूंढो अपने।
पॉजिटिव यार तुम मम्मी को हमारी रील्स फॉरवर्ड कर दो उनको बोलो कि देखो कितने खुश रहते हैं मस्त रहते हैं चिल मार रहे हैं।
उसमें तो कलेश है।
ओहो फिर फिर हम थोड़ी अच्छी वाली रील्स बना
हाँ तो बाकी आपको ये बता दें कि हमारी जो आप if you are new और अगर आप सिर्फ पॉडकास्ट देख के आए हो तो हमारा Neeti and Raman इंस्टाग्राम है जहाँ पर हम लोग फ़नी couple रील्स बनाते हैं। और हमारा यूट्यूब पे भी जो चैनल है वो है Neeti and Raman और उस पर भी कुछ comedy कंटेंट आने की गुंजाइश है अगर मैडम को थोड़ा टाइम मिल जाए अपने सोने से।
राइट
सोती बहुत ज़्यादा है ये, इनका टाइम हो चुका है आठ घंटे के सोने का, स्लीप का टाइम क्या हुआ अभी? टाइम बताओ सबको। नौ बजे हैं उसका टाइम, ये अंदर से आधे घंटे से सो रही है, ठीक है, आपको लग रहा होगा जोन आउट हुई है बीच में।
इस nine नहीं nine o'clock I say goodbye to the world
हाँ, और हम जो भी इंस्टाग्राम पे फ़नी वीडियोस बनाते हैं वो सब स्क्रिप्टेड नहीं होती हैं, रियल होती हैं, हम ऐसे ही लड़ते हैं। यही बोलना ना।
या या
इसकी शक्ल देखो, नींद नींद लग रही है आपको?
यस
चलो, thanks for listening to the podcast, अगले वाले में मिलते हैं, बाय।
bye guys.